नमस्कार दोस्तों मैं लीना के अपने चैनल लीना की चैनल एसमें ब्लोक्स में स्वागत करती हूँ तो आज एकार्टे मास की शुक्ल पक्ष की एकादैशी जिसे देव उटनी एकादैशी या देव प्रबोदनी एकादैशी कहा जाता है इस दिन भगवान विश्णु जो तीथी होती है वही सरुमानिय तीथी होती है जिस समय सूर्य उद्य होता है तो आज एकादैशी जो की शाम को 6 बच के 8 मिनिट तक रहेगी और काफी लोग जो लोग ब्रत और उपवास रखते हैं उनको नियमों का पालें जरूर करना होता है कुछ ब्रत के नियम अलग होते हैं कुछ उपवास की नियम अलग होते हैं तो खान पान से संब्दित हम बात करते हैं कि एकादैशी के व्रत में आलू खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं आम तोर से बनाए जाने वाली सब्जी है जो ब्रत में काफी लोग प्रियोग में लेते हैं काफी लोग वरत में जो सबजी बनाई जाती है उस सबजी के दोरान वरत में आलू का प्रियोग सबसे ज़्यादा किया जाता है तो अगर जो भी आप सबजी बनाते हैं कुछ भी चार्ट फंगर बनाते हैं जो भी बनाते हैं तो आलू का प्रियोग बिल्कुल भी ना करें हाला कि काफी लोगों को पता नहीं रहता है इस बारे में तो मैं खास तोर पर बता देती हूँ कि आलू के अंदर अगर आप सुई चुबोते हैं तो उसके अंदर काफी जिवानों और किटारों होते हैं और एक अदेशी के वरत एक सात्विक वरत है यहां तक बताएंगाएं एक अदेशी के वरत के दिन जो लोग वरत रखते हैं जाडू तरक नहीं लगाते और जो नीम की दातों नहें वो तक नहीं करते हैं वरक्ष से पत्ता तक नहीं तोड़ते हैं तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि ब्रत के अंदर काफी लोग जो लोग आलू खाते हैं तो प्लीज आज से ही खाना बंद कर दीजे काफी लोगों की कमेंट पर आते हैं कि नमक हम नहीं खाते हैं सेंदा नमक खा सकते हैं नहीं खा सकते हैं तो ये नमक के लिए भी काफी वीडिय क्यों ही देखने पड़ेंगे तो यह जानकरी अगर आपको थोड़ी से विडियो चक लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं जुड़ें हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल लाइक अम प्रेस करें हरे किश्णा